दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल मोटिवेट मी में आज की इस स्पीच में अगर आपने फ्री फायर या पबजी कभी खेला है तो आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं ये स्पीच खाश तोर पर उन लोगों के लिए है जो पहले कभी पबजी खेलते थे, खेल रहे है या फिर खेलने के बारे में सोच रहे है बहुत सारे लोगों को पबजी खेलने की आदत लग चुकी है और लोग इसे बुरा भी मानते है लेकिन आज हम उसी पबजी गेम से जिंदगी की कुछ ऐसी सिखेंगे जो आपको पता होना चाहिए जो लोग पबजी खेलते हैं उन्हें तो बहुत ही मज़ा आने वाला है और जो लोग पबजी नहीं खेलते हैं वो लोग भी इस स्पीच को जरूर देखें क्योंकि आपको सिखने को मिलेगा कि कैसे हर एक चीज से आप कुछ ना कुछ जरूर सिख सकते है एक हमेशा प्लानिंग बना कर खेलें पबजी गेम से सबसे पहले आपको सिखने को मिलता है कि जीवन में हमेशा प्लानिंग बना कर काम करें जब भी आप प्लेन से जमीन पर उतरते हैं तो उसके बाद एक सिर्कल बनता है वो सिर्कल धीरे धीरे चोटा होता जाता है और आ हमारी जिन्दगी में भी यही होता है हम लक्ष कुछ और बनाते हैं और किसी और चक्कर में पर जाते हैं इसलिए हमेशा याद रखिए अपनी सर्कल की ओर ध्यान दीजिए और आगे बढ़ते रहिए बेड़ चाल ना चले बीड़ चाल रखिए और भीड का हिस्सा बन जाते हैं और फिर ज्यादा देर तक सवाइब नहीं कर पाते हैं उन्ही के जैसे बनने की पूरी कोशिश करते है और अपनी पसंद और नापसंद को कभी ध्यान में नहीं रखते है इसलिए हमेशा याद रखे भेर चाल का हिस्सा ना बने नहीं तो आप ज्यादा देर सवाइव नहीं कर पाओगे अगली सिख जो हमें पबजी से सिखने को मिलती है कि जीवन में हमेशा जरूरी सामान को ही साथ में रखे और फाल्तू के कच्छरे को इक्था ना करे जब भी प्लेन से उतरते है कई लोगों को आपने देखा होगा कि सिर्फ वो सामान इक्था करने में लग जाते है जो भी चीज उन्हें सामने दिखती है वो उसे फटाफट उठाने लगते है वो ये नहीं देखते कौन सी चीज जरूरी है और कौन सी चीज जरूरी नहीं है कभी-कभी तो लोग ऐसा भी करते है कि बंदुक कोई और उठाली और गोली कोई और ही उठाली जो उसमें लगने ही नहीं वाली है अब इसी बात को अपने जिंदगी से कनेक्ट कीजिए दिन भर में आप बहुत सारी विडियोस देखते हैं बहुत सारी बुक्स बढ़ते हैं और बहुत सारी चीजे सुनते हैं जो आपके लक्षे से बिलकुल भी रिलेटर नहीं है लेकिन दिन भर आप उन सब चीजों को हमें दिमाग में गुसाते जाते हैं तो यहां हमें सिक मिलती है कि फाल्तू का कचड़ा एक्ठा करने से अच्छा है कि जो चीज हमारे लक्षे के काम आए सिर्फ उसी चीज को हम अपने पास रखे चार हमेशा टीम वर्प करें अगली चीज जो हमें पब जी से सिकने को मिल पास रखे लेकिन कुछ लोग टीम से दूर भागते रहते हैं कुछ लोग तो ऐसे भी होते हैं जो अपने टीम के बंदों को दूर से बैट कर मरता हुआ देखते हैं और उसे रिवाइड भी नहीं देते ऐसी टीम ज्यादा देर तक नहीं टिक सकती है जो यूनिटी के साथ नहीं खेलती है जैसे PUBG में यूनिटी का बहुत ज्यादा important है वैसे ही हमारे जीवन में भी टीम वर्क और यूनिटी का होना बहुत ज्यादा ज़रोरी है नहीं तो कौन व्यक्ति आपको कब आके मार जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा 5. कमजोर व्यक्ति को साथ लेकर चले अगली चीज हमें सिखने को मिलती है कि हमेशा कमजोर साथी को साथ लेकर चले जब भी हम PUBG खेलते हैं तो हमारे साथ ऐसा कोई ना कोई व्यक्ति जरूर जुर जाता है जो नया होता है या जिसे ज़्यादा खेलना नहीं आता है लेकिन हम उसका मजाक उड़ाते है कभी कभी तो ऐसा भी होता है कि यदि आप तीन लोग केल रहे है और दो व्यक्ति वाली कोई कार मिली तो दो व्यक्ति बैटकर उस पर निकल लेते हैं और एक व्यक्ति को पीछे ही छोड़ देते हैं ना तो आपको PUBG गेम में ऐसा करना चाहिए और ना ही आपको अपने जीवन करने की कोशिश करेंग। PUBG केलते समय आपने एक बात बहुत नोटिस होगी कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सिर्फ सामान धूरते रहते हैं उनका गेम पर ध्यान बिल्कुप नहीं होता है वो जहां नहीं जाते हैं सिर्फ वर सिर्फ सामान धूरते रहते हैं खेलने के लिए उनके पास बंदूक होती है लेकिन वो पुरे टाइम 6X या 8X स्कोप ढूरते रहते है उनके पास स्कायल गन होती है लेकिन वो पुरे टाइम गन ढूरते रहते है और जब वो बहुत सारा सामान एककठा कर लेता है तो सामने से एक ऐसा व्यक्ति आता है जो उसे छोटी सी गन से मार कर चला जाता है और उसका सारा एक कठा किया हुआ सामान लूट कर ले जाता है इसलिए इस सिक को हमेशा याद रखिए जो आपके खेल में भी काम आएगा और आपके जीवन में भी काम आएगा की ज़्यादा साधन जुटाने की अपक्षा जो पबजी गेम में हेल्थ और ड्रिंक्स का कितना ज्यादा इंपोर्टन्ट है समय समय पर यदि आप अपने आपको ड्रिंट नहीं पिलाएंगे बेंडेज नहीं लगाएंगे तो आप बहुत ही जल्दी मर जाएंगे ठीक इसी प्रकार से हमारी जीवन में भी होता है हमें सि सामने वाला शत्रू कौन है उसके पास कितने साधन है और ऐसा ही हमारे पास फबजी में भी होता है कि उसके पास कौन सी गन है उसके साथ कितने लोग है उसके पास कितना है या आपको कभी भी पता नहीं होता है इसलिए आप दबंद बन के उसके सामने चाती चौड़ी करक खड़े मत हो जाए। क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है कि एक नया खिलाडी भी एक प्रो खिलाडी को भी मार कर चला जाता है। कई बार हमारे जीवन में भी ऐसा ही होता है। हम अपने competitor को अपने से कमजोर मान लेते है जो कि हमारे हार का बहुत बढ़ा कारण होता है इसलिए आप कभी भी शत्रू को कमजोर ना समझें 9. सही मौके का इंतजार करें अगली सिख हमें मिलती है कि सही मौके का इंतजार करें 10. जीवन का आनन लो और अंत में सबसे बड़ी जो सिख है जो जीवन का सत्य भी है कि जब आप मरेंगे तो आपके अपने लोग भी आपके सामान को लूट कर ले जाएंगे इसलिए जीते जी अपने लाइफ को पूरी तरह से इंजॉई कीजिए जो भी साधन आपके पास उपलब है उसका पूरा उप्योग कीजिए क्योंकि मरने के बाद तो लुटेरे बैटे ही है तो दोस्तों ये कुछ सिखती जो हर इंसान को पगजी या फ्री फायर गेम से जरूर सीखनी चाहिए एक, हमेशा प्लानिंग बना कर खेलें दो, भेर चाल ना चले तीन, अपने साथ जरूरी सामान को ही रखे चार, हमेशा टीम वर्क करें पांच, कमजोर व्यक्ती को साथ लेकर चले छे, आपके पास जो है उसमें बहतर परफॉर्म करें साथ, हमेशा अपने आपको रिचार्ज करते रहे आठ, अपने शत्रू को कमजोर ना समझें नौ, सही मौके का इंतजार करें दस, जीवन का आनन लो इस स्पीच को PUBG या Free Fire केलने वालों तक जरूर पहुँचा दीजिए ताकि वो भी PUBG या Free Fire गेम से बहुत कुछ सिख सके आशा है वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर दे और लाइक और शेयर अवश्य करें धन्यवाद